90-64 में जापान ने पहली बुले ट्रेन लॉंच की थी जिसकी स्पीड थी 210 kmph जो चली थी टोकियो से ओशाका की बीच लेकिन हमारी वंदे भारत इससे कई गुना ज़्यादा अच्छी होगी कैसे आईए बताता हूँ अब जिस वंदे भारत पे काम जारी है उसकी स्पीड होगी 220 kmph जिसको चलाया जागा 200 kmph की स्पीड पे आपता है आप बोलोगे कि ट्रेक्स अपग्रेड नहीं है इसी स्पीड के लिए लेकिन दिरे दिरे ट्रेक्स है वो अपग्रेड हो रहे हैं और फिर उसके बाद में टोटल ये प्रोजेक्ट होगा वो होगा 28,000 करोड रुपे गा और इसके साथ-साथ जो कमपनी इस प्रोजेक्ट को जीतेगी उसको 35 साल तक इसका मैंटनेस भी करना होगा इसकी एक ट्रेन की कीमत होगी वो होगी 130 करोड रुपे जो कि बाकी ट्रेनों के मुकाबले के साथ होगी बाकी आप अपनी रे कमेंट में बता देना चैनल को कर देना सब्सक्राइब